Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में समुद्र विज्ञान यानी oceanography से जुड़ी कुछ बातें जानेंगे। सो let us start. समुद्र विज्ञान विज्ञान की वह शाखा है जिसका संबंध महासागरों तथा उनमें घटित होने वाली घटनाओं से होता है। वस्तुतः समुद्र विज्ञान महासागरों, जल के भौतिक एवं रासायनिक विशेषताओं, उसकी गहराई, तापमान, लवणता, विभिन्न प्रकार की गतियों तथा नीतल पर पाए जाने वाली वनस्पतियों तथा जीवों का अध्ययन करता है। हमारी पृथ्वी एकमात्र ऐसा ग्रह है जिसके लगभग इकहत्तर परसेंट भाग पर जल और बाकी शेष भाग पर स्थल पाया जाता है। वैसे तो भूतल पर तीन महासागर, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर और हिंद महासागर प्रमुख हैं, लेकिन आर्कटिक और अंटार्कटिक सागर को भी महासागर की ही उपाधि दी गई है। इनके अतिरिक्त प्रत्येक महासागर से लगे अनेक सागर पाए जाते हैं, जिनका नाम सीमावर्ती देशों के नाम पर रखा गया है और कहीं-कहीं सागरों को खाड़ी की संज्ञा दी गई है। और विश्व के तीनों प्रमुख महासागरों को भूमध्य रेखा द्वारा उन्हें उत्तरी तथा दक्षिणी गोलार्धों के आधार पर विभाजित किया जाता है, जैसे उत्तरी तथा दक्षिणी अटलांटिक महासागर, उत्तरी तथा दक्षिणी हिंद महासागर और उत्तरी तथा दक्षिणी प्रशांत महासागर। महासागरों से लगे समुद्र भी महासागरों के ही भाग हैं, किंतु उन्हें महाद्वीपों अथवा द्वीप श्रृंखलाओं द्वारा अलग कर दिया गया है। वास्तव में ऐसे तटवर्ती समुद्रों का निर्माण महासागरों के तटवर्ती भागों के कटे-फटे भागों में होता है और यदि महासागर के कुछ भाग काफ़ी दूर तक स्थलखंड से घिर जाते हैं तब उन्हें भूमध्य सागर की संज्ञा प्रदान की जाती है। इनके आकार में भी विभिन्नताएं पाई जाती हैं। बड़े आकार वाले भूमध्य सागरों में उन्हें सम्मिलित किया जाता है जिनका संबंध यूरोप, अमेरिका अथवा आर्कटिक से है। इनमें से कुछ अटलांटिक महासागर तथा कुछ प्रशांत महासागर के ही विस्तार से निर्मित हुए हैं, जैसे बाल्टिक सागर, हडसन की खाड़ी, फारस की खाड़ी तथा लाल सागर। ये अंतः महाद्वीपीय सागरों के उदाहरण हैं। जबकि उत्तरी सागर, जापान सागर, सेंट लॉरेंस खाड़ी, बेरिंग सागर और आखोट्स सागर तटवर्ती सागर कहे जाते हैं। इनमें से कुछ का नामकरण भौगोलिक आधार पर किया गया है, जबकि कुछ के नाम उनकी खोज करने वाले लोगों के नाम पर रखे गए हैं।
अब जानते हैं महासागरों का महत्व। महासागर हमारे प्राकृतिक पर्यावरण के सर्वाधिक महत्वपूर्ण भाग हैं। सभी प्रकार के जीव तथा वनस्पतियों का अस्तित्व का मूल आधार धरती का जलमंडल ही है और पृथ्वी पर जीवों की उत्पत्ति सर्वप्रथम महासागरों में ही हुई है। इस विशाल जलमंडल का सौर ऊर्जा को संचित करने की दृष्टि से बहुत अधिक महत्व है। जैसा कि हम जानते हैं, स्थल की अपेक्षा जल की आपेक्षिक ऊष्मा बहुत अधिक है, जिसके कारण स्थल की अपेक्षा जल अधिक समय में गर्म और ठंडा होता है। जल की इस विशेषता का जलवायु पर अत्यधिक प्रभाव पड़ता है। इसी कारण से सागर तटवर्ती क्षेत्रों की जलवायु सम होती है और ग्रीष्म ऋतु में इन क्षेत्रों की जलवायु स्थल खंडों की अपेक्षा शीतल होती है। इसके विपरीत शीत ऋतु में इनमें तापमान अधिक कम नहीं होने पाता। महासागरों को सौर विकिरण से प्राप्त ऊष्मा का भंडार कहा जाता है, जिसका जलवायु को नियंत्रित करने में विशेष योगदान होता है। महासागरों में विभिन्न प्रकार की वनस्पतियाँ तथा जीव जंतु भारी मात्रा में पाए जाते हैं। इनमें से कुछ तो बहुत ही सूक्ष्म आकार के होते हैं। इसके बावजूद कि Phyto-plankton तथा Juo-plankton अत्यंत सूक्ष्म आकार के होते हैं, उन्हें अन्य प्रकार के समुद्री जीवों की उत्पत्ति और विकास का आधार माना जाता है। समुद्र के तल में घुले हुए विभिन्न प्रकार की रासायनिक पदार्थों तथा जल की सतह पर पड़ने वाली सूर्य की किरणों की सहायता से प्लैंकटन द्वारा अनेक प्रकार के जीवों का निर्माण किया जाता है। और समुद्र से मानव जाति अपने लिए भारी मात्रा में खाद्य पदार्थ निकालता है और इसके अतिरिक्त पेट्रोलियम, कोयला, नेचुरल गैस इत्यादि खनिजों के विशाल भंडार महासागरों, समुद्रों तथा खाड़ियों के तटवर्ती क्षेत्रों के नीचे दबे पड़े हैं, जिनका उपयोग मानव जाति करती है। तो ये था समुद्र विज्ञान से जुड़ी कुछ प्रमुख बातें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.